हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel three brother Taylor पे। और आज मैं आपको इस तरह के clutch bag बनाना सिखाऊंगा। जो इस तरह का मैंने clutch पाउच बनाया है, यहाँ ऊपर मैंने तीन जीप लगाई है। इस तरह का एक पॉकेट आएगा और यहाँ दूसरा पॉकेट आएगा और यहाँ भी एक पॉकेट आएगा और यहाँ भी पॉकेट आएगा और यहाँ ये पॉकेट आएगा और यहाँ ये तीसरी जीप है, यहाँ भी पॉकेट आएगा। इस तरह से ये हमारा छः पॉकेट आएगा। और दोस्तों आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर और subscribe ज़रूर करें। और दोस्तों अभी तक आपने मेरी चैनल subscribe नहीं की है तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करें। और जिन लोगों ने मेरे चैनल पहले से subscribe कर रखी है उसका बहुत बहुत धन्यवाद। तो आइए शुरू करते हैं। और उसके अंदर मैंने ऐसा एम्ब्रॉयडरी वर्क का फैब्रिक लिया है और ये फैब्रिक मैंने ग्रे कलर का लिया है और उसका माप मैंने यहाँ 20 इंच का लिया है। और यहाँ मैंने 10 इंच का लिया है। और अस्तर में मैंने नॉन वोवन फैब्रिक लिया है, वो भी हमें एक लेना है, उसका भी माप सेम वही है। और ये रबर शीट है, उसका भी माप सेम वही है। और ये अंदर के पॉकेट का माप मैंने यहाँ 10 इंच का लिया है और यहाँ भी मैंने 10 इंच का लिया है। 10 बाई 10 इंच का हमें लेना है और ऐसा हमें चार पॉकेट लेना है। और ये उसकी जिप का माप मैंने यहाँ 10 इंच का लिया है, ऐसी तीन जिप लेनी है हमें। और ऐसा मैग्नेट का बटन लिया है मैंने, इस तरह का मैग्नेट का बटन हमें दो लेना है। तो पहले हमें अस्तर लेना है और उसके ऊपर हमें रबर शीट रख देनी है और उसके ऊपर हमें ये एम्ब्रॉयडरी वर्क का फैब्रिक रख देना है। और अब यहाँ हमें चारों तरफ सिलाई कर देनी है। तो इस तरह से हमें यहाँ चारों तरफ सिलाई कर देनी है। और अब यहाँ अस्तर और रबर शीट जो ज़्यादा है उसको हमें कटिंग कर लेना है। और अब हमें अंदर का पॉकेट बनाना है, तो इस तरह का ये जो अस्तर हमने कटिंग की है उसके ऊपर ये जिप रख देंगे और यहाँ हमें सिलाई कर देनी है।
और अब एक यहाँ ऊपर सिलाई कर देनी है हमें। और अब ये दूसरा पॉकेट लेना है और उसके ऊपर भी हमें ये जिप लगा देनी है और यहाँ हमें सिलाई कर देनी है इस तरह। और यहाँ भी हमें एक ऊपर सिलाई कर देनी है। और अब ये पार्ट को हम इस तरह कर देंगे, पलटा देंगे और उसके ऊपर हमने जो पॉकेट बनाया है वो हमें रख देना है, इस तरह से रखना है। और यहाँ उसके ऊपर हमें चारों तरफ सिलाई कर देनी है। तो हम यहाँ इस तरह चारों तरफ सिलाई कर देंगे। और यहाँ भी हमें जो ज़्यादा अस्तर है उसको हमें कटिंग कर लेना है। तो इस तरह से हमें ये पार्ट तैयार कर लेना है। यहाँ इस तरह से पॉकेट बन गया है, दोनों तरफ ये पॉकेट हो जाएगा। और यहाँ हमें ऊपर ये जिप लगा देनी है। तो ये पार्ट हमें इस तरह से रखना है और यहाँ ऊपर हमें ये जिप लगा देनी है। तो हम इस तरह से ऊपर जिप रख देंगे और यहाँ हमें सिलाई कर देनी है और साथ में अस्तर भी लगा देना है और हमें यहाँ सिलाई कर देनी है। और अभी अस्तर को हमें इस तरह से फोल्ड कर देना है, अंदर की साइड हमें पलटा लेना है और यहाँ ऊपर हमें फैब्रिक के ऊपर हमें सिलाई कर देनी है। और अब हमें ये अस्तर हमें ऊपर की साइड कर देना है और जिप के साथ हमें लगा देना है। तो इस तरह से हमें ये अस्तर जिप के साथ हमें सिलाई कर देनी है। और अब ये दूसरी साइड भी हमें जिप लगा देनी है। सेम इसी तरीके से हमें यहाँ जिप लगाकर पॉकेट तैयार कर लेना है। तो पहले हमें उसके ऊपर जिप रखनी है, उसके ऊपर ये अस्तर रख देना है और यहाँ ऊपर हमें सिलाई कर देनी है।
और अभी अस्तर को हमें अंदर की साइड पलटा लेना है और यहाँ ऊपर हमें सिलाई कर देनी है। और अभी अस्तर हमें जिप के साथ लगा देना है, इस तरह से रख देना है और यहाँ ऊपर हमें सिलाई कर देनी है। और अब यहाँ ऊपर हमें फैब्रिक की पट्टी लगा देनी है और ये पट्टी लगा के हमें गोट कर देनी है, पाइपिंग कर देनी है। तो इस तरह से हमें पट्टी लगा देनी है फैब्रिक की और यहाँ से पट्टी को कटिंग कर लेना है और यहाँ हमें डबल बार फोल्ड कर देना है और पक्का मोड़ लेना है और यहाँ ऊपर हमें सिलाई कर देनी है। तो इस तरह से हमें यहाँ पक्का मोड़ कर हमें सिलाई कर देनी है। इस तरह से हमारी ये पाइपिंग हो जाएगी यहाँ। तो सेम इसी तरीके से हमें यहाँ भी ये पट्टी लगा कर हमें पाइपिंग कर देनी है। और अब हमें ये पॉकेट को हमें इस तरह से फोल्ड कर देना है और यहाँ ये जो दूसरी जीप है वहाँ तक हमें ये यहाँ रख देना है और यहाँ ऊपर हमें सिलाई कर देनी है। और अब इसी तरीके से ये जो नीचे का पॉकेट है उसको भी हमें इस तरह से फोल्ड कर देना है और यहाँ भी हमें ऊपर सिलाई कर देनी है। और अब यहाँ साइड में जो ज़्यादा अस्तर है उसको हमें कटिंग कर लेना है। तो सेम इसी तरीके से दूसरी साइड भी हमें इस तरह से ही सिलाई कर देनी है।
तो इस तरह से हमें तैयार कर लेना है। और अभी यहाँ भी हमें पाइपिंग कर देनी है। फैब्रिक की पट्टी लगाकर इस तरह से हमें फैब्रिक की पट्टी लगानी है। ऊपर से हमें अंदर फोल्ड कर देना है इस तरह से, और यहाँ ऊपर हमें सिलाई कर देनी है। और यहाँ से हमें कटिंग कर लेनी है और यहाँ भी हमें अंदर फोल्ड कर देनी है पट्टी को इस तरह से। और सेम इसी तरीके से दूसरी पट्टी भी हमें यहाँ लगा देनी है। और अब इस पट्टी को हम अंदर की साइड इस तरह से मोड़ देनी है और इस तरह से हमें पक्का मोड़ देना है और यहाँ हमें पाइपिंग कर देनी है और अभी यहाँ हमें सिलाई कर देनी है। तो इस तरह से जो ज़्यादा धागा है वो हमें कटिंग कर लेना है और यहाँ से हमें इस तरह से पक्का मोड़ लेना है और यहाँ ऊपर सिलाई कर देंगे। तो यहाँ हमारी पाइपिंग हो जाएगी इस तरह की। तो सेम इसी तरीके से यहाँ भी हमें पाइपिंग कर देनी है।
और अब हमें इसको इस तरह से फोल्ड कर देना है। तो इस तरह से हमारा कंप्लीट हो गया है। और अब यहाँ हमें मैग्नेट बटन का निशान कर देना है। तो हम यहाँ मैग्नेट बटन का निशान कर देंगे। इस तरह से यहाँ पहले निशान कर देना है। तो यहाँ दो मैग्नेट बटन लगाना है, इसलिए यहाँ दोनों साइड हमें निशान कर देना है बटन का। और अब यहाँ हमें बटन के लगाने के लिए यहाँ वॉल कर देंगे। और अब यहाँ हमें बटन लगा देना है। तो इस तरह से हमें बटन लगाना है। तो सेम इसी तरीके से हमें दोनों मैग्नेट बटन लगा देना है। और अब यहाँ हमें सामने वाला बटन रखना है तो उसका भी हमें निशान कर लेना है। तो इस तरह से हम ये सामने वाले बटन का निशान कर लेंगे। और यहाँ भी हमें सामने वाला जो मैग्नेट का बटन है वो हमें लगा देना है। इस तरह से हमें यहाँ वॉल कर देना है पहले बटन लगाने के लिए। और अब यहाँ हमें मैग्नेट बटन लगा देना है।
तो दोस्तों इस तरह से हमारे clutch bag बनकर तैयार हो गया है, जो इस तरह का दिखता है। तो इस तरह से यहाँ तीन जिप लगा दी है और यहाँ इस तरह से ये पॉकेट आ गया है, छः पॉकेट आ गया है। यहाँ भी जो इस तरह से पॉकेट हो गया है और यहाँ भी हो गया है और यहाँ भी और यहाँ भी ये पॉकेट हो गया है। तो दोस्तों इस तरह से ये छः पॉकेट हो गया है हमारे clutch पाउच के अंदर। तो इस तरह से बनकर तैयार हो गया है। और दोस्तों आपको मेरा clutch bag का वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और दोस्तों अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं की है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और जिन लोगों ने मेरे चैनल पहले से सब्सक्राइब कर रखी है उसका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.